हेलो गाइस, मैं हूं प्रीति और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. And आज की वीडियो में हम जेनरिक इलेक्टिव का आपका एक सब्जेक्ट है ideas in Indian political thought, ये आप देख पा रहे होंगे अपने स्क्रीन पे। इसके सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे कि इसमें टोटल कितने यूनिट्स हैं, उस यूनिट के अंदर कौन-कौन से चैप्टर्स आपको पढ़ने को मिलेंगे, कैसे क्या रहेगा आपका, उसमें कौन-कौन सा टॉपिक रहेगा, ठीक है। बट इससे पहले बता दूं कि ऑलरेडी मैंने आपको कई सारे सब्जेक्ट्स के सिलेबस बता दिए हैं सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। जैसे कि इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल थ्योरी मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जो मेन डिसिप्लिन सब्जेक्ट है आपके बीए प्रोग्राम का। उसके बाद पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इन इंडिया, इसका भी सिलेबस मैं आपको बता चुकी हूँ, ये भी बीए प्रोग्राम का मेन कोर्स सब्जेक्ट है आपका डीएससी का, ठीक है। उसके बाद ईवीएस के जो आपके सिलेबस हैं वो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ सेपरेटली, सेपरेट वीडियो बना के, ठीक है। तो सब्जेक्ट वाइज मैंने इनके वीडियोस बना दिए हैं, आपने अगर अभी तक नहीं देखा है वो सिलेबस तो वो सिलेबस भी आप लोग देख लो। बाकी चाहो तो स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हो या फिर अपने नोट्स बना सकते हो, अपने कॉपी में लिख सकते हो अपने सब्जेक्ट का नेम, उसके आगे यूनिट और यूनिट में कितने चैप्टर्स हैं और उस चैप्टर के अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स हैं। तो ये चीज़ें आप लिखते हुए चलना, मैंने पुराने वीडियोज़ में भी बताया है एंड अगेन मैं आपको बता रही हूँ। साथ ही एक और बात मैं आप लोगों से बोलूँगी कि आप लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप जो है वो ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टेलीग्राम जो ग्रुप बनाया गया है फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए, उसमें आप आपस में डिस्कस कर सकते हो। अगर किसी को किसी तरह का डाउट रहता है, कोई क्वेरी रहती है, तो स्टूडेंट्स आपस में भी डिस्कस करके सॉर्ट आउट कर सकते हैं। बाकी हम भी वहाँ पे टाइम टू टाइम सारे अपडेट्स प्रोवाइड करते रहते हैं, आपके कॉलेज से रिलेटेड, आपकी क्लासेस से रिलेटेड, आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड अदर इन्फॉर्मेशन भी आपको वहाँ पे टाइम टू टाइम मिलती रहती है और क्लासेस भी हम आपको वहाँ पे टाइमली प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो आप टेलीग्राम का जो डिस्कशन ग्रुप है उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, वहाँ से जाके आप डिस्कशन ग्रुप ज्वाइन कर लेना। तो चलो अब हम हमारे आज के इस सिलेबस को डिस्कस कर लेते हैं, ideas in Indian political thought. ये आपके जी का एक सब्जेक्ट है एंड ये सब्जेक्ट सभी ऑनर्स कोर्सेज के स्टूडेंट्स के पास है, चाहे वो BA Pol Science honours से हो, इंग्लिश ऑनर्स से हो, Economics ऑनर्स हो उनका, या फिर बीकॉम ऑनर्स हो। आप सभी के पास जी में आपको ये ऑप्शन मिला होगा ideas in Indian political thought का। और बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इस सब्जेक्ट को जो है जी में सेलेक्ट भी किया है, ठीक है। तो इसलिए काफ़ी डिमांड पे ये मैं वीडियो बना रही हूँ। बहुत से बच्चों ने बोला है मैम इसका सिलेबस बता दीजिए, ठीक है। तो इसलिए पहले अब हम इसका सिलेबस आज डिस्कस कर लेंगे। तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि इसमें आपके टोटल सेवन यूनिट्स हैं, ठीक है। कितने यूनिट्स हैं टोटल? सेवन यूनिट्स हैं आपके, राइट। तो यूनिट के नेम जो है यहाँ पे दिए हुए और इसके अंदर के जो चैप्टर्स हैं ये आप नोट डाउन करते हुए चलना, बहुत ईजी है, कोई डिफ़िकल्ट नहीं है, ईजिली कवर हो जाएगा।
ताराबाई शिंदे ने जो जेंडर इक्वलिटी को लेके फाइट किया था, उसके बाद कल्चर एंड नेशनलिज्म जो था विवेकानंद के थ्रू, है ना, इन स्वराज जो था, जो गांधी जी ने एक स्टेप लिया था स्वराज, आप सब जानते हो, तो इन सब के बारे में ही बताया जा रहा है आपको डिटेल में, आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ाई जाएगी। उसके बाद आपको यूनिट फाइव, यूनिट सिक्स और यूनिट सेवन जो है, ये जो टोटल सात यूनिट्स थे आपके, ये मैंने आपके स्क्रीन पे आपको शो कर दिए हैं, ठीक है। तो इन सब को भी जो है वो नोट डाउन कर लेना, राइट। अब एक चीज़ और मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए। इसके अलावा जो असेंशियल रीडिंग जो आते हैं आपके, जो रिकमेंड किया जा रहा है आपको, ये आप यहाँ पे देख सकते हो, इसको भी नोट डाउन कर देना। धर्मा एंड डंडा क्या था कौटिल्य का, ठीक है, इस पर भी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें भी आप चाहो तो नोट डाउन कर सकते हो। बाकी मैं स्क्रॉल कर दे रही हूँ इसको, इसको स्क्रीनशॉट करके भी रख लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। स्टिल किसी को कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है इससे रिलेटेड, आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में या फिर टेलीग्राम पे मेरे से पूछ सकते हो, राइट। बाकी टेलीग्राम का डिस्कशन ग्रुप ज्वाइन करना मत भूलना, वो ज्वाइन कर लेना, आप लोगों के लिए ही बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। सो आई होप आपको ये जेनरिक इलेक्टिव का जो आपका ये सब्जेक्ट है ideas in Indian political thought, इसका जो कंप्लीट सिलेबस है वो समझ में आ गया होगा। मतलब ये आपके सातों यूनिट्स जो हैं ये आपको पता चल गए होंगे कि किस यूनिट में आपको क्या-क्या पढ़ना है। मैंने स्क्रॉल कर दिया है आपके स्क्रीन पे, ठीक है। तो आप इसको ज़रूर नोट डाउन कर लेना, ठीक है। और इसकी क्लासेस भी बहुत इजी रहेंगी, एक एक करके आपको इसकी क्लासेस मिल जाएंगी। निक्की मैम जल्दी ही आपको इसकी क्लासेस प्रोवाइड करेगी, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको क्लासेस की नोटिफिकेशन जो है वो टाइमली मिलते रहें, राइट। सो नेक्स्ट वीडियो में हम किसी और सब्जेक्ट का सिलेबस जो है वो डिस्कस करेंगे। So thanks for the watching this and best of luck all guys.